आपके अपने क्रेक एक्जाम चैनल में आप सभी का स्वागत है तो आज के इस वीडियो में 12 जून के इंपोर्टेंट करेंट अफेर्स को हम लोग कवर करेंगे तो हमारा पहला प्रशन है हाली में जारी QS World University Ranking 2021 में भारत में Top University कौन सा रहा तो आंसर होगा IIT Bombay तो अभी QS World University ने नई Ranking 2021 रिलीस की है जिसमें Top 500 में भारत के केवल 8 Universities हैं अच्छा कर बात करेंगे भारत में कौन सा University Top पर है तो IIT Bombay Top पर है और Worldwide बात करेंगे तो IIT Bombay 172 नमबर पर है और पूरे विश्व में Top University कौन सा है तो USA का MIT यानि कि Massachusetts Institute of Technology अच्छा ये तो बात हो गया QS World University रैंकिंग की आपको याद होगा कुछ समय पहले हमने पढ़ा था Times Higher Education की Asia University रैंकिंग आई थी जिसमें भारत में Top University था IISC Bangaluru और वो World Level पे 36 नमबर पे था और उसमें Top University था पूरी दुनिया में चाइना का सिंग हुआ University और उसकी लिस्ट में भी भारत की आठ यूनिवरसिटी थी तो ये भी आपको ध्यान रखना है बढ़ते आगे फिर हाल इमें प्रत्वी के सबसे गहरे हिस्से तक पहुचने वाली पहली महिला कौन बन गई है तो अंसर होगा केथी सुलेवान अच्छे इन से related एक पॉइंट आपको और याद रखना है ये अंतरिक्ष में चहल कदमी यानि की Space Walk करने वाली भी पहली अमेरीकी महिला थी ये नासा की पूर्व अंतरिक्ष यात्री है कैथी सुलेवान इनका नाम है और अभी इनका नाम यूज में इसलिए आ गया क्योंकि ये दुनिया के सबसे गहरे हिस्से में पहुचने वाली पहली महिला बन गई है और व्यक्ति वाइस बात करेंगे तो ये आठवी व्यक्त सकता है और ये जो चैलेंजर दीप में आपसे बार बार बोल रहा हूँ ये दुनिया भर में समुद्र का सबसे गहरा बिंदू है अचा इसी से मिलता चुलता है क्यूशन हम लोगोंने कल भी पढ़ा था अगर कल का वीडियो भी आप लोगोंने अमारा देखा होगा तो कल क्या पढ़ा था चाइना की मानव रहित पंडुबी जिसका नाम है है दाव वन उसने दुनिया के सबसे गहरे बिंदू पर गोता लगाया था बाकी ऑप्शन की बात करेंगे तो मो ओ ब्रायन इनका नाम इसी साल हमने पढ़ा था अट्लांटिक महा सागर को पार करने वाली पहली बधिर वैक्ती बनी थी ये बधिर वैक्ती मतलब डीफ परसन और जीना अकर की बात करेंगे तो लेबनाउन की पहली महिला रक्षा मंतरी बनी थी ये और इनका नाम इसलिए भी इंपोर्टेंट हो जाता है क्योंकि लेबनाउन के साथ साथ पूरे अरब शित्र की प अपना नया MDCO किसे नियुक्त किया है तो सही उतर होगा निसाबा गोधरेज को तो ये निसाबा गोधरेज एक जुलाई से कंपनी की नई MDCO बन जाएंगी और ये किन की जगे लेंगी तो ये विवेक गंभीर की जगे लेंगी जिन्नोंने अभी इस्तिफा दे दिया है ये कोटेक ये कोटेक महिंदरा बेंक के MDCO भी हैं संदीप प्रधान ये स्पोर्ट्स अथरोटी ओफ इंडिया के अध्यक्ष है और इनका नाम यूज में इसलिए था क्योंकि अभी इनका कारेकाल दो साल के लिए बढ़ा दिया गया बाकी दिलिप ओमान की बात करेंगे तो स् लॉट करके आ रहे हैं उन्हें राज्य में जो कंपनिया हैं उन्से जोनने के लिए मतलब उनको नोकरी दिलाने में मदद करने के लिए कर्म भूमी पोर्टल को लॉंच किया गया है तो इसके माध्यम से लोग पस्चिम बंगाल के IT कंपनी से जुड़ पाएंगे अब बात पस्चिम बंगाल की है तो ये रा मैप में पस्चिम बंगाल कैपिटल क्या है कॉलकाता है अच्छा यहां से प्रस्ण पूछा जाता है कि कॉलकाता किस नदी के किनारे स्थित है हुगली नदी के किनारे स्थित है और याद रखना भारत की पहली underwater train भी आपके हुगली नद इसके अलावा अभी आपको याद होगा पच्चिम मंगाल सरकार ने प्रवासियों के लिए एक्जेट एप्लिकेशन भी लॉंच किया था वहीं पे मात्यरिस मरस्ती योजना भी शुरू की थी यहीं पे और इसनेहर पुरोश और प्रोचेश्टा योजना भी शुरू की गई थी उसके अलावा क्रशी मंत्राले ने 2018-19 के लिए बताया था कि सबजियों की उत्पादन में कौन सा राज्य टॉप पर है तो पच्चिम मंगाल टॉप पर है और फ़लों की उत्पादन में आंधर प्रदेश टॉप पर है अच्छा यहां से एक और इंपोर्टेंट यूज में था क्योंकि यहां पर जो टाइगर की संख्या है 88 से बढ़कर की कितनी हो गई ती 96 हो गई थी खुछ नैशनल पार्क है जल्दापारा नैशनल पार्क हो घूर और ने वी नैशनल पार्क हो गया और गूरु मैरा नैशनल पार्क यह भी आप ध्यान रखें आगे फिर हाल में किस राज्य सरकार ने ओनलाइन कक्षाओं पर प्रतिबंद लगाने की घूशना किये तो आंचरूगा करनाटक सरकार ने तो अभी करनाटक सरकार ने कक्षा पांचवी तक के सबी बच्चों के लिए ओनलाइन क्लासेज पर प्रतिबंद लगाने की घूशन की है तो ये कारण बताए हैं जिसके कारण ये फैसला लिया गया तो कौन सी क्लास तक क्लास फिफ्ट तक ये याद रखना अब बात करना टक की है तो ये रा मैप में करना टक कैपिटल का इस की बैंगलूरू है कई बार में आपको बता चुका हूँ देखो यहाँ पर कई सारी organizations की institute's के headquarters हैं जैसे की Infosys का headquarters है यहाँ पर विप्रू का headquarters आपका यहीं पर है हिंदुस्तान Aeronautical Limited का headquarters है आपका यहीं पर इसरू का headquarters भी आपका बैंगलूरू में ही है उसके अलावा Silicon Valley of India आपके बैंगलूरू को ही कहते हैं और याद रखना भारत का पहला city बना था बैंगलूरू official logo launch करने वाला उसके अलावा IT Capital of India भी इसको कहा जाता है और 2019 में digital LinkedIn के मामले में सबसे आगे भी बैंगलूरू ही रहा था मुक्यमंत्रियें BS यदी उरपा, governor है वाजुभाई वाला इसके अलावा अभी करनाटक के ओन्यूज में था क्योंकि जन सेवक योजना इनों ने शुरू की थी और एक आप्त मित्र एप्लिकेशन भी शुरू की थी उसके अलावा नमस्ते ओवर हैंडशे कारेकरम भी चलाय गया था और बैंगलूरू सिटी कॉर्पोरेशन ने प्रान वायू नाम का स्वशन स्वास्ते जागरुकता कारेकरम भी शुरू किया था उसके अलावा अभी मेग संदेश एप्लिकेशन को भी लॉंच किया था यहाँ पे एक तुंग बद्रा डैम है जो कि तुंग बद्रा नदी पर है इसके अलावा कुछ नेशनल पार्क की बात करेंगे तो बांधीपूर नेशनल पार्क है अंची नेशनल पार्क है बेनर गट्टा नेशनल पार्क है एक नगर होल नेशनल पार्क हो गया और पिछले साली करना तक के बुक का पटना को दूसरा चिंकाराव वन्य जिव अभ्यरन ने भी घोशित किया था ये भी आद रखना बढ़ते आगे फिर है हाल इमें के संजीता चानू को डोपिंग उलंगन आरोपों से मुक्त कर दिया गया आपको बताना इनका संबंद किस खेल से है तो अंसर होगा वेटलिफ्टर वेटलिफ्टर है ये और इनका नाम अभी न्यूज में क्यों रहा क्योंकि International Wet Lifting Federation ने भारत की जो के संजीता चानू है इन पे जो डोपिंग आरोप लगे थे अभी उन्हें हटा दिया है या दखना ये एक वेटलिफ्टर है और International Wet Lifting Federation का हैट्वाटर कहां पर है बुड़ा पेस्ट हंगरी में है अच्छा देखो इसी प्रश्ण में आपको दो-तिन प्रश्ण में आपको और बताने वाला हूँ, अब ध्यान से सुनना रश्या के हाई जंप चेंपियन है अलेक्जेंदर सस्टूप, अभी उन पे डोपिंग आरोपों के कारण Court of Arbitration for Sport ने चार साल का बैन लगा दिया है, इसके अलावा नाडा यानि के National Anti-Doping Agency ने भारते बास्केटबॉल प्लेयर हैं अमरत पाल सिंग और महीला बॉक्सर हैं नीरच फोगाट उन पे भी चार साल का प्रतिबन लगा दिया है और इनके अलावा अभी Athletics Integrity Unity ने गोमती मारी मुथू पर चार साल का बैन लगा दिया वही डोपिंग आरोपों के कारण तो इस एक प्रशन में मैंने आपको चार प्रशन बताये हैं तो इनको आप ध्यान रखना और चार प्रशन एक साथ बताने का लक्षे यही है कि आप अगर Notes बना रहे हो या PDF में लिख रहे हो तो एक साथ इनको लिख सकें देखो मैं चाहता तो इचार प्रश्न को अलग-अलग करके भी प्रश्न बना दे था तो हमारे प्रश्न की संख्या भी बढ़ जाती है और बहुत से स्टुडेंट शायद खुश भी हो जाते कि number of questions बढ़ गए हैं तो बहुत सारे बन सकते हैं लेकिन सभी questions का मतलब नहीं है तो exam oriented question आपको पढ़ना है आपको quality पे ध्यान देना है quantity पे नहीं जब ये चीज़े आप छोटी छोटी चीज़े समधने लग जाओगे न तो अपने आप जिंदगी में आगे बढ़ते जाओगे तो अभी हम भी result में उस application को और बहतरीन बनाने में मुझे थोड़ा support भी मिल जाएगा तो चलिए अभी बढ़ते आगे और guys अगर videos आपको अच्छे लग रहे हैं मेरी महनत अच्छी लग रही है और ये वाकई अगर आपके लिए helpful है तो please video को share जरूर किया कीजिए अगर इन videos से आपकी help ह होती है तो आप लोग मेरी help जरूर करें इन videos को like और share करके ताकि इन videos को continue रखने में मुझे भी आपका support मिल सके तो please इसे like और share जरूर करना और अगर आप में से कोई इस video को first time देख रहा है तो इस channel को आप subscribe कर लीजिए और subscribe करने के बाद में पास में जो bell icon आएगा उसे आ बाना बिल्कुल मत भूलिएगा क्योंकि आपको वीडियो की notification तब ही मिलेंगे जब आप bell icon को press करोगे तो चलिए अब बढ़ते आगे फिर है भारत में asiai share की आबादी में कितने प्रतिशत की record व्रदी दर्ज की गई है तो answer होगा 29% तो भारत में asiai share की आबादी में 29% क record आबादी दर्ज की गई है और अगर नंबर में बात करेंगे तो देखो 2015 में 523 थे ये नंबर में जो की अब 2020 में बढ़कर के 674 हो गए है और आपको बता दू मुखे रूप से पस्ची मी गुजरात में जो गिर अबहरन है वहाँ पे ये जंगली share पाये जाते हैं इसे ये शेर भी बोलते हैं भारते शेर भी बोलते हैं अच्छा शेरों से याद आया अभी कुछ समय पहले बागों से यानि कि टाइगर से related एक प्रश्ट हम लोगों ने पढ़ा था कि 2012 से लेके 2019 तक सबसे ज़्यादा टाइगर कापे मारे गए हैं तो मद्यपरदेश में वैसे सबसे अदा टाइगर आपके मद्यपरदेश में ये तो ये भी ध्यान रखना बढ़ते हैं अगे फिर हाल में उपन्यास अब बर्निंग किस ने लिखा है तो आंसर होगा मेगा मजूमदार ने तो अभी मेगा मजूमदार ने अब बर्निंग नाम से अपना एक नया नोवल लिखा है अच्छा शोबा डे के बारे में हम लोगों ने कली पड़ा था इन्होंने अपनी एक नई किताब लिखिये जिसका नाम है लोगडाउन लियेजन्स लिविंग एन अदर्स स्टोरीज अच्छा देखो इस प्रशन का उत्तर है मेगा मजूमदार तो इनी से मिलता जुलते कुछ मैंने आपको नाम लिखे दिये ताकि आपको थोड़ा सा कन्फ्यूज कर सको और आप इसको याद भी रख सकें क्रशने इनू मजूमदार बाफ्ता के नए अध्यक्ष बने हैं जैदीप मजूमदार औस्ट्रिया में भारते राजदूद बने थे अच बुरुंडी के तो अभी बुरुंडी के राष्ट्रपती थे ये पीरे कुरुंजी जा और इनका भी निदन हो गया 15 साल तक सत्ता में रहने के बाद अभी अगस्त में ही ये सत्ता छोड़ने वाले थे लेकिन उसके पहले इनका निदन हो गया अच्छा इसके लावा एक औ दुकाती इनका भी निदन हो गया बाकी बुरुंडी की बात है तो ये रा मैप में बुरुंडी केपिटल गिटेगा है करंसी है बुरुंडियन फ्रेंक बढ़ते आगे फिर हाल इमें गार्गो इंटरनेशनल ने किसे अपना ब्रेंड एंबेसेडर नियुक्त किया है तो अंचार होगा सोनुसूद को एक्टर है ये सोनुसूद और ये जो गार्गो इंटरनेशनल है ये बेसिकली दिली की एक लुब्रिकेंट बनाने वाली कंपनी है और इसी ने सोनुसूद को अपना ब्रेंड एंबेसेडर बनाया है और इस कंपनी का जो लुब्रिकेंट आता में जागरुकता फैलाने के लिए UNICEF ने मानुसी छिल्डर को चुना था और IIF और रोहित शर्मा अभी एक तो ये क्रिक किंडम की ब्रेंड अमिता बच्चन अभी रिसेंटली IDFC फर्स्ट बेंक के ब्रेंड अमिता बच्चन बाकी गारगो इंटरनेशनल की बात करेंगे तो इसके मैनेजिंग डिरेक्टर हैं रंजन गोयल बढ़ते हैं फिर हाल इमेक इस देश में पहली बार किसी अशुएत व्यक्ति को व अमेरिकी वायू सेना के चीफ आफ स्टाप पत पर निव्ट किया गया है और इस तरीके से अमेरिकी सेना में पहली बार किसी अशुएत व्यक्ति को वायू सेना प्रमुक बनाया गया है अच्छा अशुएत व्यक्ति की बात है और अमेरिका में बात है तो अभी काफी चर् तो येरा मैप में America capitalist की Washington DC है अच्छा Washington DC में DC का क्या मतलब होता है? District of Columbia प्रसिडेंट ए डोनाल ट्रम्प और कौनसे नंबर के हैं तो 45 वे नंबर के हैं और डोनाल ट्रम्प की पतनी का नाम है मेलानिया ट्रम्प और इनके उपर अभी एक बुक भी लिखी गई थी जिसका नाम है The Art of Her Deal, The Untold Story of मेलानिया ट्रम्प और उसको लिखा था Mary Jordan ने और अभी America ने G7 Artificial Intelligence Group में शामिल होने की घोशना कर दिये उसके अलावा अमेरिका ने Open Skies Treaty से अलग होने की गोशना कर दिये और WHOC भी इसके अलावा अभी America में भारते राजदूत कौन बने थे Ambassador तरंजीत सिंग संदू और USA क्रिकेट टीम के कोच कौन बने थे जे अरुन कुमार बने थे इसके अलावा अभी America ने चंद्रमा का पहला Digital एकिकरत भूवेग्यानिक नक्षा यानि की Unified Geological Map भी लाँच किया था तो यह कुछ पॉइंट है अमेरिका से जो भी न्यूज में थे या आप याद रखना बढ़ते आगे फिर हाली में Fitch Ratings ने वित्वर्ष 2021 में भारत की GDP Growth Rate कितना रहने का अनुमान लगाया है तो आंसर होगा 9.5% तो अभी Fitch Rating ने का है कि अब आगे अगर कुछ बुरा नहीं होता है तो अगले वित्वर्ष यानि की Financial Year 2021-22 में भारत की GDP Growth Rate 9.5% तक रह सकती है विसे अभी चालू वित्वर्ष के लिए यानि की Current Fiscal Year 2020-21 में भारत की GDP Growth Rate माइनस 5% रहने का अनुमान लगाया था Fitch Ratings ने इसके अलावा एक और पॉइंट बता दू अभी S&P यानि की Standard and Poor's ने भारत की Sovereign Rating BBB- पर बरकरार रखा है उसको अभी ये Sovereign Rating क्या होती है इसको मैं आपको Detail में समझा चुका हूँ पहले भी अभी कुछ समय पहले की बात है और कली हम लोगों ने जून महीने के First Week के Important Current Affairs को कवर किया है तो वहाँ पे भी ये Question में ने कवर किया है और वहाँ पे भी आपको Detail में समझाया है अगर आपन परसेंट तक गिरने का अनुमान है और World Bank ने क्या का था कि वित वर्ष 2020 किस्ट में भारत की Growth Rate माइनस 3.2% तक रह सकती है तो ये हमने कल पॉइंट पड़े थे तो अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रशन के उतर की तो कल के वीडियो में आपसे पूछा कि फसाई ने Food Safety Index 2019-20 जारी किया है जिसमें आपसे पूछा था बड़े राज्यो में कौन सा राज्य टॉपर है तो बड़े राज्यो में टॉपर था गुजरात आप सभी ने प्रशन का बिल्कुल सही उतर दिया है और गाईज अगर इस वीडियो को आपने अभी तक लाइ करके मैंने application पर upload कर दिया है तो अगर आपने वीडियो बिल्कुल ध्यान से देख लिया है तो वहाँ जाए और इन सभी questions का आप practice लगा लीजिए ताकि ये सारे questions आपको अच्छी तरीके से याद हो जाए और जो नए student इससे पहली बार देख रहे हैं आपको बता दूँ कि quiz में आप ranking feature भी add हो चुका है तो अगर आप कम समय में जादा से जादा question write करते हो तो आपका नाम आपकी photo के साथ top 10 students में आपको दिखाई देगा आपको ये नहीं जितने भी लोग quiz लगाएंगे उन सब को दिखाई देगा कुछ इस तरीके से ताकि आपको भी एक अंदर से motivation मिल सके कि आपको भी यहाँ तक पहुचना है ताकि सब लोग आपको top 10 ने देख सकें और वैसे भी आप तो आपकी इन current affairs का revision करवाने के लिए मैं इसका audio भी तयार कर रहा हूँ तो दिन में 4-5 मिनिट निकाल करके वो आप audio सुन लीजिए ताकि आपका इन current affairs का fit से revision हो जा करके आप मुझे follow कर लीजिए और follow करने के बाद में पास में जो bell icon आएगा आप उसे जरूर दबा लेना ताकि जब भी मूँ audio upload करूँ उसका notification आपको मिल सके और application अगर अभी तक आपने डाउनलोड नहीं किये तो उसका link भी आपको नीचे मिल जाएगा वहीं पे आपको quiz वीडियो, pdf सब मिल जाएंगे तो इस प्रशन का उतर आता है तो comment box में जरूर टाइप करिए चलिए अब मिलते है current affairs के revision वीडियो में, thank you guys